ओम शांति। आज का Vijay Mantra है, परिस्थितियाँ स्वभाव बदल देती है, वरना इंसान कल भी वही था और आज भी वही है। ध्यान रहे कि गरीब का भूखा बच्चा भी सबको चोर लगता है, इसलिए इंसान की अच्छाइयों पर सब खामोश रहते हैं और यदि चर्चा उसकी बुराइयों की हो तो गूंगे भी बोलने लगते हैं। दोस्तों, आप लोग ये अनुभव व्यवहार के अंदर देखते हो कि किस तरह व्यक्ति परिस्थितियों के परवश होके कभी-कभी जीवन के अंदर हार खा लेता है। जब उसके अंदर गुण और शक्तियाँ नहीं होती है तो वो मजबूर हो जाता है और मजबूरी से वो हार कर अपने जीवन का आनंद वो खो देता है। उसके विपरीत जिनके अंदर परिस्थितियों से लड़ने की ताकत होती है, परिस्थितियों को चैलेंज के रूप में जो स्वीकार करते हैं, उनके अंदर शक्तियों का और गुणों का विकास हो जाता है और वही शक्ति और गुणों का विकास उन्हें उस परिस्थितियों से उठा लेता है, अर्थात वो विजयी बन जाते हैं। कहीं आपने ऐसे उदाहरण देखा होगा, आपके सामने भी आए होंगे कि एक ही परिस्थिति है, लेकिन उस परिस्थिति को कौन किस तरह से हैंडल करता है और कौन किस तरह से हैंडल करता है। जिसका मनोबल ऊंचा होता है वो परिस्थिति को अवसर समझता है और जिसका मनोबल कमज़ोर होता है वो उस परिस्थितियों को समस्या समझ लेता है। हम लोग देखते हैं कि अगर परिस्थिति वश किसी के जीवन में गरीबी है और कोई बच्चा आपके पास मांगने के लिए आता है तो आपको डाउट आ जाता है, शायद ये चोरी करने के लिए आता है। लेकिन उसकी जो गरीबी है वो गरीबी, उसकी मजबूरी उसको चोरी करने के लिए बाध्य बना देती है। उसने परिस्थितियों को अवसर न बनाने के बजाय एक समस्या समझ लिया और आज वो व्यक्ति चोर बन गया। जीवन के अंदर आपने देखा होगा, किसी भी चोर को अपनी हिस्ट्री आप पूछो, उसका व्यक्तिमत्व आप देखेंगे, पहले वो व्यक्ति बहुत अच्छा था, लेकिन परिस्थिति ने उसको इस तरह बना दिया क्योंकि परिस्थिति को उसने सकारात्मक तरीके से नहीं लिया। दुनिया के अंदर आप देखते हैं कि किसी के अच्छाई पर जब आप बोलने लग जाते हैं तो लोग खामोश हो जाते हैं, क्योंकि किसी की गुण और प्रशंसा हमें पचती नहीं, हम स्वीकार नहीं करते। अगर उसकी कमी और कमजोरियों के ऊपर आप बोलना शुरू करो तो जो न बोलने वाला कोई गूंगा भी व्यक्ति बैठा हो तो वो बोलना शुरू कर देता है कि आपको पता नहीं वो व्यक्ति कैसा, मैं जानता हूँ। तो समाज के अंदर हमें इन परिस्थितियों को देखते हुए उनके ऊपर विजय प्राप्त करने के लिए हमें सदैव अपने दृष्टिकोण को सकारात्मक रखना है और अपने विजय को प्राप्त करना है। तो आप जीवन के अंदर विजय प्राप्त करके ही रहेंगे। Thank you, all the best, सबको ओम शांति।